नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ की तरफ से वेटर विंग में एक नई रिक्रूटमेंट आई है। ये ऑनलाइन फॉर्म है दोस्तों, इसमें सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जो भी मेल हो या फीमेल हो, ऑल इंडिया लेवल पे ये वैकेंसी है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें दसवीं पास, बारहवीं पास या ग्रेजुएशन पास जो भी कैंडिडेट है, तीनों कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो ये फॉर्म जो है भरी जा रही है आज ही से, और ये जो है मैं बताऊंगा इस वैकेंसी के बारे में आपको डिटेल में कि कौन-कौन से कैंडिडेट जो है वह कौन-कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या पूरी प्रोसेस है, वो सारी जानकारी दूंगा। सबसे अच्छी बात कि हाइट जो है मेल के लिए मात्र एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ही रखा गया है, तो आप अगर अप्लाई करने की इच्छुक हैं तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और एज जो है अठारह वर्ष से लेके तीस वर्ष तक है सभी कैंडिडेट के लिए। वैसे कैटेगरी में जो होंगे उनको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी। तो आगे बढ़ेंगे दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, पहली बार अगर चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आपको सीधे लिए चलते हैं इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे जो इसकी आई है, और वहाँ पे सभी जानकारी आपको देते हैं डिटेल में। आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये इसकी नोटिफिकेशन है, और आप लोग चाहे तो इसे पढ़ भी सकते हैं। मैं इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। Detail advertisement for direct recruitment for defence group B and C post of BSF waiter wing examination 2022, यहाँ पे वो चीज़ दी गई है। और इसमें जो है ग्रुप बी और ग्रुप सी दोनों की यहाँ पे पोस्ट जो है वह दिया गया है। वेटर विंग की ये जो दी गई है पूरी डिटेल यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे पोस्ट सारा का यहाँ पे लिखा गया, तो आप लोग अच्छे से देख सकते हो। मैं कैटेगराइज करके नहीं बताऊंगा, नहीं तो बहुत सारे टाइम लग जाएंगे, लेकिन हाँ बता दूंगा कि जो कौन-कौन से पोस्ट है, किसके लिए कौन अप्लाई कर पाओगे। तो टोटल जो पोस्ट दिया गया है वह टू एटी वन दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नीचे में टोटल वैकेंसीज। जनरल के लिए टोटल पोस्ट जो है वह एक सौ चौहत्तर है। उसके बाद जो है यहाँ पे ई डब्ल्यू एस के लिए चौदह, ओ बी सी के लिए इक्यावन, एस सी के लिए पच्चीस, एस टी के लिए सत्रह पोस्ट दिए गए हैं। इसमें जो पोस्ट है वह है सब इंस्पेक्टर जो मास्टर होते हैं उनके लिए पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर इंजन ड्राइवर के लिए यहाँ पे पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर वर्कशॉप के लिए पोस्ट है, उसके बाद हेड कांस्टेबल मास्टर के लिए पोस्ट है, हेड कांस्टेबल इंजन ड्राइवर के लिए पोस्ट है, और हेड कांस्टेबल वर्कशॉप के लिए यहाँ पे पोस्ट है। वर्कशॉप में जो पोस्ट आते हैं वो मैकेनिक आता है, उसका जो है जो डीजल पेट्रोल के इंजन होंगे उसके लिए इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रीशियन आएंगे, एसी, जो एसी टेक्निकल होते हैं उनका पोस्ट आएगा, इलेक्ट्रॉनिक का आएगा, मैकेनिस्ट का आएगा, कारपेंटर का आएगा, प्लम्बर का आएगा, और यहाँ पे यही सब आपको पोस्ट देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद एक जो और पोस्ट है जैसे कांस्टेबल क्रू, इसके लिए भी पोस्ट है, तो यहाँ पे इसके लिए देख सकते हैं। इसमें ही सबसे ज़्यादा जो है वो 96 जनरल की है, और यहाँ पे जो ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच, एस सी के लिए उन्नीस, और यहाँ पे जो देख सकते हैं ओ बी सी के लिए उन्नीस, एस टी के लिए यहाँ पे जो है चौदह पोस्ट है। तो ये सारे डिटेल दिए गए हैं, तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हो। अब यहाँ पे इसकी जो है वह बीएसएफ की जहाँ से अप्लाई कर पाओगे उसकी जो है यहाँ पे वह वेबसाइट का लिंक दिया गया है। मैं इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो वहाँ से आप लोग चाहे तो चेक कर सकते हैं।
अब पे स्केल की बात करूँ दोस्तों तो पे स्केल भी बहुत ही अच्छी यहाँ पे मिलती है। जो एसआई वाले होंगे, सब इंस्पेक्टर वाले, तो उनकी यहाँ पे सैलरी जो है वह पैंतीस हज़ार चार सौ से स्टार्ट होगी और सैलरी उनका एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक होगी। उसका जो हेड हेड कांस्टेबल वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ से सैलरी स्टार्ट होगी और इक्यासी हज़ार एक सौ तक उनकी सैलरी मिलने वाली है। सिटी यानी कि जो है यहाँ पे वक्रो के लिए जो होते हैं उनके लिए यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक उनकी सैलरी होने वाली है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब एज का रिक्वायर्ड क्या है, तो एज भी अलग-अलग सभी के हैं, तो कुछ पोस्ट के लिए यहाँ पे तीस साल भी रखा गया है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। कुछ के लिए यहाँ पे पच्चीस साल है, कुछ के लिए अट्ठाईस साल है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो एसआई है, ठीक है, तो एसआई के लिए जो है बाईस से लेके अट्ठाईस तक रखा गया है। इंजन ड्राइवर के लिए भी जो एसआई में आते हैं उन सभी का यहाँ पे दिया गया बाईस से लेके अट्ठाईस तक। एसआई जो वर्कशॉप की आती है, ठीक है, तो उसमें जो है बीस से लेके जो है पच्चीस साल तक रखा गया है। हेड कांस्टेबल जो मास्टर के होंगे उनके उन, मास्टर के लिए जो है बीस से लेके पच्चीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जितने पोस्ट हैं बीस से लेके पच्चीस साल तक इनका एज दिया गया है। एज में रिक्लेस जो यहाँ पे जो रिलैक्सेशन मिलती है वो मिल जाएगी पाँच साल ओबीसी वालों के लिए, एससी एसटी वालों के लिए जो है पाँच साल और ओबीसी वालों के लिए तीन साल की एज यहाँ पे दिया गया है। तो वो चीज़ यहाँ पे आप लोग चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग क्वालिफिकेशन के ऊपर डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से कैंडिडेट किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या डिग्री उनके पास होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग डिटेल में देख सकते हो जो दिया गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन। सबसे पहले हम बात करेंगे सब इंस्पेक्टर मास्टर के लिए, ठीक है। मास्टर में जो भी कैंडिडेट ट्वेल्थ पास हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे कहा गया है कि second class master certificate issue by the centre और state inland water transport authority और मर्सेंटल जो मैरीन डिपार्टमेंट होती है उससे अगर आपके पास है तो इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर पाओगे। साथ में जो जो सब इंस्पेक्टर इंजन ड्राइवर की बात करें इसमें भी ट्वेल्थ पास मांगा गया है। साथ में इसमें कहा गया है कि first class engine driver certificate होना चाहिए सेंट्रल या स्टेट में, तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। इसमें भी वेटर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा मांगा गया है। उसका जो है सब इंस्पेक्टर जो वर्कशॉप के लिए अप्लाई करेंगे उनके पास जो है बैचलर डिग्री होना चाहिए इन जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, तो आप लोग आवेदन कर सकते हो, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे या इसके बाद मांगा गया है और थ्री इयर्स जो है डिप्लोमा इन मैकेनिक है तो भी आप अप्लाई कर पाओगे। हेड कांस्टेबल की बात करिए जो कि मास्टर के लिए इसमें भी है, तो मैट्रिकुलेशन मांगा गया है और जो सेरेंज सर्टिफिकेट यहाँ पे मांगा गया है, तो सेरेंज सर्टिफिकेट क्या होता है इसके बारे में अलग से जो है एक जो कम्युनिटी टैब है अपने यूट्यूब चैनल का उसमें मैं डाल दूंगा, तो आप लोग जो है सेरेंज सर्टिफिकेट क्या होता है उसको जानने के लिए आप लोग चेक जरूर कर लीजिएगा, उसमें आपको क्लियर पता चल जाएगी। उसके बाद फिर से जो है वह हेड कांस्टेबल इंजन ड्राइवर की जो है यहाँ पे पोस्ट है।
इसमें भी मैट्रिकुलेशन मांगा गया और साथ में कहा गया है पासिंग जो आई I N जो होगा I N D class engine driver में, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कहा गया कि हेड कांस्टेबल वर्कशॉप वाले में भी यहाँ पे जो भी कैंडिडेट मैट्रिक पास कर रखे हैं और आईटीआई है रिलेटेड ट्रेड से तो अप्लाई कर सकते हो। और जो कैंडिडेट यहाँ पे सिटी वाले क्रू वाले में अप्लाई करेंगे उनके पास मैट्रिक पास तो होना आवश्यक ही है। और साथ में कहा गया कि one year experience in operation of boat below two sixty five H P and यहाँ पे दिया गया है should know swimming in deep water without any assistant. यानी कि कहा गया है कि अगर आप जो सिटी क्रू में अप्लाई करोगे तो आपके पास मैट्रिक पास होना चाहिए और दो सौ पैंसठ एच पी का जो एक बोट ऑपरेट करने की जो है आपके पास एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए। साथ में आप लोग को जो है तैरना भी आना चाहिए डीप वाटर में किसी भी चीज़ को के सहारा लिए बिना। तो ये चीज़ यहाँ पे कहा गया है, तो आप लोग अप्लाई कर पाओगे। इसके लिए आप लोग का जो हाइट भी रखा गया है, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, ठीक है, जो भी नॉर्थ ईस्ट से आते हैं तो उनके लिए एक सौ पैंसठ, एक सौ साठ सेंटीमीटर रखा गया है और मिनिमम जो है उनका चेस्ट का साइज जो है तिहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए। बाकी जितने भी आते हैं उनका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर यहाँ पे जो है हाइट देखने को मिल सकता है। आप लोग का होगा तो ही आप लोग अप्लाई करिएगा। ये सारी जो है चीज़ मैंने बता दिया हूँ। अब यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा वो भी चीज़ यहाँ पे जो है क्लियर मेंशन किया गया है। सबसे पहले आप लोग का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और उसके बाद एक जो है आपका सेकेंड फेज में है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिजिकल जो है आप लोग का टेस्ट होगा, इफिशियंसी टेस्ट ले, लिया जाएगा, उसका ट्रेड टेस्ट होगा, यानी कि जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई करोगे उसका टेस्ट लिया जाएगा, उसका मेडिकल आपका होगा, देन आपकी सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ बताए गए हैं। अब यहाँ पे जो है रिटन एग्जाम जो होगा उसका क्या जो है प्रक्रिया रहेगा, क्वेश्चन क्या रहेगा। देखिए चार सब्जेक्ट से क्वेश्चन होंगे पच्चीस पच्चीस नंबर के, एक सौ क्वेश्चन होगा एक सौ नंबर का, दो घंटे का समय मिलेगा। जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस से पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस नंबर के, रीजनिंग एबिलिटी होगी पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होंगे पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, और ट्रेड जो यहाँ पे ट्रेड जिस भी ट्रेड से अप्लाई करोगे उसके लिए ट्रेड अवेयरनेस पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस नंबर के। तो आप लोग यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ये जो मैंने बताया है वह मास्टर यानी कि एसआई के लिए बताया और सभी का जो है अलग अलग है, लेकिन सभी का जो है सौ नंबर का ही होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे देख लीजिए, मैं स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, आप लोग अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। तो मैंने पूरी प्रोसेस आप लोगों को बता दी है। वीडियो कैसी लगी है जरूर बताइएगा। जो भी कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले हैं तो वो अप्लाई करेंगे तो उनको यहाँ पे जो है दो सौ रुपया जो है वह फीस पेमेंट करना होगा। बाकी जितने एस सी एस टी या फीमेल कैंडिडेट हैं बिल्कुल ही फ्री में अप्लाई कर सकेंगे दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।